हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सईद, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ejju dairy farm. आज मैं बात करूंगा deworming क्यों किया जाता है और deworming Kaise Karen और deworming कब करें, ये सब सारी बातें हम करेंगे आज। तो पूरा video देखें और video अच्छा लगे तो like share ज़रूर करें और आप हमारे चैनल पर नए हो तो subscribe करना ना भूलें। तो चलिए, मैंने जैसा कि बताया था कि नेक्स्ट video में आपको चूना छिड़काव मिलेगा, तो ये मैंने चूना छिड़काव किया है चारों ओर, यानी ये वाला साइड जो है मैं तो इस तरफ मैंने पूरा यहाँ से वहाँ तक चारों तरफ आपको वाइट वाइट देखने के लिए मिल रहा होगा। तो चारों तरफ मैंने चूना का छिड़काव किया है। तो इस तरह का चूना का छिड़काव अपने फार्म पे करें चारों ओर, यानी साइड में छिड़काव करने का मतलब ये होता है कि मतलब वहाँ पे पशु का पैर वगैरह नहीं जाएगा साइड में, क्योंकि इधर जाएगा तो इधर पेशाब से गोबर से धुला जाएगा तो ख़त्म हो जाएगा तुरंत। और उधर साइड वाला अगर छींटते हैं तो हमारे ढेर दिन तक उस तरह का देखने के लिए वाइट देखने के लिए मिलेगा। उसका पावर जो होता है चूना का बैक्टीरिया मारने का, वो काम करेगा आपका ज़्यादा। तो इस तरह छिड़काव करें। तो चलिए मैं अपना टॉपिक पे आता हूँ। तो मैंने बताया था कि deworming क्यों किया जाता है। Deworming हमें इसलिए किया जाता है कि जो हम अपना फीड यूज़ करते हैं, जो खान पान खिलाते हैं, तो गाय के अंदर कीड़ा का मात्रा ज़्यादा हो जाता है, जिसके कारण गाय खाना कम कर देती है, दूध कम करती है और प्लास्टिक वगैरह चबाने के लिए ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। और जहाँ पे आप बांधते होंगे गाय को तो ज़बान निकाल कर चाटती रहती होगी, यानी जहाँ पे जैसे कि मेरा नाद है तो नाद को चाटती रहेगी, इस तरह का चाटने के लिए देखने के लिए मिलता है। तो इसलिए हमें deworming करने के लिए ज़रूरत पड़ती है। तो deworming Kaise Karen? तो deworming हमें सबसे बढ़िया अगर तरीका है तो भूखे पेट में करना ज़्यादा बढ़िया होता है। कुछ दवाइयाँ हैं जो पेट में भी, भरे पेट में भी कर सकते हैं, लेकिन कुछ दवाइयाँ खाली पेट में किया जाता है और उस वक्त करने से बढ़िया ज़्यादा रहता है, रिज़ल्ट आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। तो जो इवनिंग में खिलाते हैं तो रात भर जो भूखा रह जाता है, तो मॉर्निंग के खिलाने से पहले दो घंटा आप deworming कर दें या एक घंटा पहले कर दें, उससे क्या होगा कि आपको रिज़ल्ट अच्छा देखने के लिए मिलेगा। तो उस तरह आप कर सकते हैं। Deworming कब किया जाता है? Deworming जब हर सभी गाय को तीन महीने पे करना ज़रूरी पड़ जाता है। अगर तीन महीना प्लस में होता है, deworming सही समय पर नहीं करते हैं आप, तो हो सकता है कि आपके पशु बिगड़ने का चांस बन जाता है, तबीयत उसका ख़राब होने लगता है। तो इसलिए हम deworming सही समय पर करते हैं, क्योंकि मैंने बताया था पिछले video में जो हमारी गाय थी वो बीमार पड़ी थी, deworming सही समय पर नहीं हुआ था। अगर वो video आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम आया था। तो इस तरह आप कर सकते हैं।
अब रही बात, हो सकता है किसी के पशु मिट्टी खाने का शिकार हो गए होंगे, deworming नहीं किए होंगे, तो उन्हें मैं बतलाना चाहता हूँ कि आप deworming उसको पहले करें। उसके बाद जो है, अगर आपकी गाय मिट्टी खाने पे ज़्यादा जोर देती हो, खान पान में बंद कर दी हो, तो आपको करना क्या है, आपको टोनोफॉस्फोन के जगह आपको बफर फॉस्फोरस इंजेक्शन लेना है। इंटास कंपनी का है। ये दो फाइल में रहता है, यानी एक 20 एम एल रहता है और एक 30 एम एल का रहता है। दोनों को 20 एम एल और 30 एम एल, 30 एम एल में डाल दें 20 एम एल वाले को, तो दोनों को मिक्स कर दें। और मिक्स करने के बाद अगर गाय आपकी चार कुंटल वेट के हिसाब से होगा तो जिस तरह होगा आप उसके हिसाब से इंजेक्शन देना होगा। अगर बड़ी गाय होगी तो बीस एम एल देना है पर डे, तो बीस एम एल आप दे सकते हैं एक गाय को। तो उससे क्या होगा, डायरेक्ट उसको काम करेगा जल्दी। टोनोफॉस्फोन से ज़्यादा काम करता है बफर फॉस्फोरस। तो आपको वो वाला ले लेना है। मिट्टी खाने से बचे, और मिट्टी खाने से बच जाएगी तब तो बढ़िया रहेगा, नहीं तो मिट्टी खा लेगी तो और अधिक बीमार पड़ेगी। जैसा कि हमने एक गाय को, सृष्टि जो मेरी सेवन नंबर गाय है, ये थोड़ी बीमार पड़ गई थी। इसका भी deworming का भी कारण हो सकता है, क्योंकि मैंने deworming के लिए फ्लोडा यूज़ किया था। तो फ्लोडा मैं सोच रहा था सभी गाय को दे दूं ताकि मेरे पास रिकॉर्ड में सभी का एक जैसा रहे, तो उस न, कम ही आया था तो ये इसको नहीं मिल पाया था। तो मैं उसको ऑर्डर दिया था, तो आजकल आजकल हो रहा था और उसके कारण हो सकता है कि मिट्टी खाने का शिकार बन गई, deworming इसका सही समय पे नहीं हुआ। तो इस तरह आप ना करें, आप सही समय पे करें। और आपको मैंने जो जो यूज़ किया है दवा वो मैं बतला दूं। मैंने अल्बेंडाजोल, एक फेनबेंडाजोल आता है, तो अल्बेंडाजोल नॉन प्रेग्नेंट के लिए होता है और फेनबेंडाजोल होता है प्रेग्नेंट के लिए, तो तीन तीन ग्राम का रहता है। तो आप वेट के हिसाब से देना होगा आपको। अगर आपकी बड़ी गाय होगी तीन कुंटल या सवा तीन कुंटल तो आप एक दे सकते हैं। अगर उससे अधिक होगी तो दो देने पड़ेगा, और छोटी होगी दो कुंटल की होगी तो उसका आधा देना होगा। इंटास कंपनी का है। और एक फ्लोडा मैंने 6.5 ग्राम का यूज़ किया था, वो चार कुंटल यानी तीन कुंटल से प्लस वाली गाय के लिए एक यूज़ किया था। अगर बच्चिया है दो कुंटल का है तो आप आधा यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी दवा मैंने यूज़ किया था। फ्लोडा पुरानी कंपनी है, ये सब जगह नहीं मिल पा रहा था, इसी कारण हमारी गाय सृष्टि जो है बीमार पड़ गई थी। तो आप फ्लोडा भी बढ़िया दवा है। एक आता है फेंटास थ्री, फेंटास थ्री भी तीन ग्राम का होता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और अल्बेंडाजोल शायद चार ग्राम या तीन ग्राम का ऐसे रहता है। तो आप अपने वेट के हिसाब से कर लें, या हम हमारे पास व्हाट्सअप करें, हो सकता है कि जो हमारी जानकारी होगी हम देंगे आपको, नहीं तो आप डॉक्टर से मशवरा लेकर आप कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा छोटा सा video. Video अगर अच्छा लगता है तो लाइक share ज़रूर करें। Thanks for watching.